आज आप लोगों का day 14 है consistent study का और day 12 की attendance काफिश आंदार रही ये अब तक की highest है 178 बच्चे है जिन्होंने अपना task complete किया और इसमें maximum बच्चे वो है जिन्होंने full test भी दिया अपना और अपने marks upload किये virtual library के ओपर तो day 14 का task देखते हैं आज का आज मैं DDAJE के भी task start करने वाला हूँ मैंने analyze किया DDAJE का भी paper तो उसमें मुझे समझ में आया कि जो English का paper है English के question है वो इस level के नहीं है कि आप उसको plain to paramount से करें UKPSC AE के लिए मैंने बताया था कि plain to paramount करने ही पड़ेगी आपको उससे आपके maximum number आ लेकिन DDAJE के लिए plain to paramount करने की कोई जुरत नहीं है इसके लिए मैं अभी देख रहा हूँ कल तक मैं आपको English का task का भी बता दूँगा कि कहां से आपको करना है मैं आपको topics देने लगूँगा लेकिन आज मैंने aptitude add किया है तो English के लिए मैं कल तक देखता हूँ थोड़ा स history के अंदर हाँ ये जो जितने भी मैं आपको task दे रहा हूँ इन सब के जो notes है print comment यानि कि जो पहला comment आप देखोगे इस video के नीचे जो पहला comment है वहाँ पर आपको काफी सारे link मिल जाएंगे आप उन पर click करोगे तो आपके पास drive का link खुलेगा वहाँ से आप download भी कर सकते ह तो exactly जिस notes से भी मैं आपको task दे रहा हूँ page number बता रहा हूँ वो मैंने पहले से ही upload कर दिये हैं आप वहाँ पर जा कर देख सकते हो तो history के अंदर जो English वाले बच्चे हैं उनको page number 59 और 60 करना है यहाँ पर आपको moderate और extremist phase मिलेगा जो हमारे पास freedom fighters थी तो यहाँ पर आपको 59 और 60 page करना है जोगरफी के अंदर आपने अब तक जितना भी कुछ भी पढ़ा है जितना भी आप कर पाओ उतना revision करना है प्लस black book के भी link आपको मिल जाएंगे वहाँ से आप randomly जो भी आपने अब तक topics किये हैं उनके PYQ करके देख लेना जो PYQ नहीं आएंगे आपको उनको अपने notes पे add कर लेना पॉलिटी के अंदर attorney general of India आपको करना है और fundamental rights आपको revise करना है attorney general of India में current affair का भी questions बन जाते हैं कि attorney general of India अभी कौन है पहले कौन थे यह सब आप देख सकते हो जो notes हैं वो पुराने हो सकते हैं तो update नहीं हुआ हूँ उसके अंदर तो आप update कर सकते हो एक बार search कर लेना कि current जो भी आपके पास personalities हैं उनके नाम देख लेना आप fundamental lights में आपको task पहले ही दे चुका हूँ तो इसको आप revise करोगे जो हिंदी वाले बच्चे हैं उनको भारतिय राष्ट्य आंदोलन यह करना है यह आपको page number 56 और 57 मिलेगा although काफी सारे आंदोलन है जो की लगबख 6-7 page पे आएंगे आपको सभी pages नहीं करने हैं आपको सिरफ 56 और 57 page करना है फिर से मैं आपको बता रहा हूँ आपको emphasis ज़्यादा technical के उपर रखना है यह बस छोटे-छोटे task मिलेंगे इनको छोटे-छोटे एक-एक-दो-दो page ही आपको daily करने है बहुत सारा एक साथ करोगे तो time भी जाएगा और कुछ दिमाग में भी नहीं जाएगा तो 56 और 57 page कर लेना ये सब notes में upload कर दिया है मैंने पहली वहाँ से आप जाके देख सकते हो और geography में हिंदी वाले बच्चों को भी revision करना है जितना आप लोग अब तक पढ़ चुके हो quality में भी attorney general of India जो की हिंदी में बोलते हैं भारत के महा नियाएवादी उनको आपको पढ़ लेना है और fundamental rights आपको भी revise करना है aptitude में जो DDAJ वाले बच्चे हैं या फिर आप कोई भी exam की preparation कर रहे हो और उसमें aptitude है तो profit and laws और average इसके question आप कर सकते हो आपके पास कोई भी book हो आप उससे refer कर सकते हो उसके question कर सकते हो मैं भी एक यहाँ पर reference के लिए book डाल दूँगा उससे भी आप practice कर सकते हो reasoning में आप analogy और counting of figures के question करोगे counting of figures जैसे मानलों यह triangle है पूछ लिया जाए कि इसके इंदर कितने triangle है यह तो counting of figures के question हो गया आपके cover हो जाएंगे इससे बाहर जाने के आपको जुरत नहीं है ऐसा नहीं है कि आपको बहुत depth में इनको पढ़ना पड़ेगा sscjpyq में लगबग चीज़े पूछी जा चुकी है तो आप सिरफ compass surveying के pyq करोगे sscjpyq अब ध्यान रहे इस बात का कि sscjpyq करोगे सिरफ इसका मतलब यह नहीं है कि आपने सारे answer याद कर लिये और same question वही आ जाएगा अगर वहाँ पर bearing का question है, declination का question है तो एक दो question करने से काम नहीं बनेगा आपको उसका concept सीखना पड़ेगा कि अगर जो value change हो तो नया question आए तो आप किस तरह से solve करोगे pyq का मतलब यह बिल्कुल भी नहीं होता कि exactly वही question आप रट लो आपको उसका concept याद करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा तो आपको जितने भी question sscjpyq में है आपको सभी के concept सीखने है, practice करने है और कुछ चीजे ऐसे भी होंगी, जो रटने वाली है, वो रटनी भी है ऐसे ही pavement design के sscjpyq के pyq आपको करने है और तीसरा irrigation के अंदर water requirement of crops, soil moisture and plant relationship यह बहुत important chapter है, irrigation का सबसे important chapter है इसके भी आपको sscjpyq के pyq करने है और concept सीखने है, तो यह आपका technical का part हो गया DDAJE वाले बच्चों के लिए मैं English का मैं कलको बताता हूँ पक्का मैं देखके बता दूँगा, कि आपको कहा से English का पढ़ना है तो एक announcement हो रहा है आप लोगों के लिए कि अगर आपकी कोई भी query है तो आप उसे telegram या Gmail पर भेजनी की जंगाए आप इसी वीडियो के नीचे अगर आप post कर दोगे तो सबसे ज़्यादा chance है कि मैं सबसे जल्दी उसका reply कर दूँ ऐसा होता है कि telegram के ओपर आपके comments आते हैं आप कुछ सवाल पूछते हो तो मैं reply ज़रूर करता हूँ उनका लेकिन उसमें काफी time हो जाता है और जब time निकल जाता है मानलो आपने पूछना है कि आपका कुछ दिन बाद exam है और आपने कुछ मेर से पूछा लेकिन मैंने उसका answer आपको exam के बाद दिया तो उसकी कोई relevance नहीं रह जाती है वहाँ पर comments बहुत ज़्यादा होते हैं messages बहुत ज़्यादा होते हैं तो मैं priority wise की सबसे पहले जो comment आया है उसको सबसे पहले reply करूँ इसके basis पे मैं देखता हूँ चीजे तो better ये रहेगा अगर आपको जल्दी reply चाहिए तो आप यहीं इसी वीडियो के नीचे अपना comment डाल दीजे अगले दिन की वीडियो जो है उसमें मैं उस query को ले लूँगा और दूसरा आप virtual library के अंदर अपने कोई भी doubt पोस्ट नहीं करेंगे क्योंकि वहाँ पर इतने बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं जैसे 178 बच्चे ने पढ़ाई करके वहाँ पर upload किया आपना काम अब वहाँ पर उन बच्चों ने देखा वहाँ पर कोई doubt आपने update किया वहाँ पर doubt पोस्ट किया वो देख के थोड़ा focus खराब हो सकता है बच्चों का तो better ये रहेगा कि आप इसी वीडियो के नीचे अपनी query डाले अगले दिन की वीडियो के अंदर जैसे ही मुझे time लगेगा वीडियो बनाने के बाद मैं उन कुछ queries के answer दे दिया करूँगा तो आज के लिए इतना ही that's all for this video thank you